दोस्तों welcome back to another episode of Tech Drop. और आज की क्या है Tech Drop, क्या है हाईलाइट। iPad Air की स्क्रीन होने वाली है और भी ज्यादा शानदार, इसमें डिस्प्ले बदलने वाला है, क्या होगा मैं बताने वाला हूं। यकीन नहीं होगा यूट्यूब का नया एआई फीचर कितना कमाल का है, क्या है वो फीचर वो भी मैं आज आपको बताने वाला हूं। माइक्रोसॉफ्ट का नया एआई वीडियो टूल इंटरनेट की अगली क्रांति बन सकता है या एक बुरा सपना भी बन सकता है, क्या है वो वो भी मैं बताने वाला हूं। दोस्तों इसके अलावा आज देखेंगे आईपीएल का ताजा मसाला और भी धमाकेदार Tech Drop, अगर मिस करी तो पछताने वाले हो। नमस्ते दोस्तों, मैं हूं Sachin Gill और ये है मेरे साथ टेक ज्ञान बाबा सैब से, और आपके लिए हम लाते हैं डेली नए tech update, Amazon deal, launches, OTT और मोबाइल ऐप।
दोस्तों क्या आपको पता है माउंट एवरेस्ट की चोटी पर भी 2G signal आता है। और दिल्ली की टीम ने कुछ वर्षों के लिए दिल्ली डेयरडेविल नाम से खेला और लाल और काले रंग की जर्सी पहनी। अब वो दिल्ली कैपिटल है और नीले रंग को ज़्यादा प्रेफर करती है।
दोस्तों पहली Tech Drop आ रही है यहाँ पे वीवो का V30e India में लॉन्च होने जा रहा है और उसको लॉन्च होगा 2 मई को, और इसमें 5000 mAh की बैटरी आपको देखने को मिलेगी, 50 मेगापिक्सल Camera मिलेगा। तो अगर आप बजट में एक फ़ोन परचेज करना चाहते हैं तो ये 2 मई को अवेलेबल होगा, तो आप देख सकते हैं। दोस्तों अगली Tech Drop आ रही है एप्पल का होम पैड जो नेक्स्ट जनरेशन होने वाला, उसकी जो टच स्क्रीन ऊपर की होने वाली है, उसका नेक्स्ट जो होम पैड है उसकी कुछ लीक्स फोटो के निकल के आई है, तो वो बहुत जल्द लॉन्च होगा। कब लॉन्च होगा? शायद आईफोन के इवेंट के साथ ही लॉन्च हो जाए। तो ये अगर आपको पसंद है तो ये एक आपके लिए बढ़िया अपडेट है। दोस्तों नेक्स्ट Tech Drop आ रही है iPad Air, अगर आप परचेज करना चाहते हैं जिसकी 12.9 इंच की स्क्रीन है, तो उसमें जो डिस्प्ले होने वाला, पहले बताया जा रहा था OLED डिस्प्ले उसमें देखने को मिलेगा, बट अब बताया जा रहा है कि Mini LED Displa देखने को मिलेगा। अब Mini LED नॉर्मल एलईडी से काफ़ी बेहतर होता है, काफ़ी बढ़िया उसमें पिक्चर क्वालिटी आपको देखने को मिलेगी। तो यहाँ पे डिस्प्ले जो है बहुत ही शानदार होने वाला, हालांकि जो इसका बड़ा वर्जन है उसमें OLED डिस्प्ले आपको देखने को मिलेगा। लॉन्च होगा ये मई के महीने में लॉन्च हो सकता है। दोस्तों अगली Tech Drop आ रही है, आपने नेटफ्लिक्स कैलिब्रेटेड मोड सुना होगा, बट अब Amazon Prime Video calibrated mode आपको मिलने वाला। प्राइम कैलिब्रेटेड मोड का मतलब है कि जैसे आप स्पोर्ट्स देख रहे हैं, मूवी देख रहे हैं या कोई वेब सीरीज देख रहे हैं, उसके अकॉर्डिंग जो है ऑटोमेटिकली ब्राइटनेस को एडजस्ट करना, उसके कॉन्ट्रास्ट को एडजस्ट करना, ये उसी अकॉर्डिंग जो है यहाँ पर कर पाएगा, जिसमें कि नेटफ्लिक्स में भी होता था। तो अभी जो है आपको खुद ही करना पड़ता था या आपको पता ही नहीं होता था, तो वो पिक्चर क्वालिटी इतनी बेहतर नहीं नजर आती थी। तो Sony TV में ये Prime Video Calibrated मोड आपको देखने को मिलेगा, जो अब 2024 वाले मॉडल आपको आ रहे हैं। दोस्तों नेक्स्ट Tech Drop आ रही है मेटा की एआई सर्विसेज जो है ऑलमोस्ट सभी जगह अवेलेबल हो गए हैं, बट अभी जो है एक टेस्टिंग पीरियड में, मतलब लिमिटेड लोगों को है। तो यहाँ इंस्टाग्राम पे, व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे मिल रही है। अब ये इमेज जनरेट भी कर सकती है, वेब सर्च भी कर सकती है। तो यहाँ पर अब जो है वेब सर्च भी वहीं पर है। तो ये मेरे हिसाब से आने वाले टाइम में एक तरीके से गूगल के लिए खतरा हो सकता है क्या, तो ये मेटा की एआई सर्विस जो है काफ़ी कमाल की है और इसको लगातार अपडेट किया जा रहा है। हो सकता है आपने अभी टेस्ट ना की हो, आने वाले टाइम में आपको जरूर मिलेगी। दोस्तों अगली Tech Drop आ रही है यूट्यूब। अगर आप देखते हैं तो यूट्यूब पे एक नया खास फीचर की टेस्टिंग हो रही है जिसका नाम है आस्क। जब वीडियो देखेंगे उसके नीचे एक बटन आएगा आस्क। उस वीडियो के बारे में आप लंबी वीडियो ना देख के आप उससे क्वेश्चन पूछ सकते हैं जो एआई है, और वो उस क्वेश्चन का आंसर उस वीडियो के बेस पर देगी। उस वीडियो में क्या कहा गया है तो आपको आंसर इजीली मिल जाएगा, अपनी तरफ से कुछ भी आंसर नहीं देगी। तो एक तरीके से कहें ये पर्सनलाइज्ड एआई फीचर देखने को मिलेगा और इससे जो है लोगों को फायदा जरूर होने वाला है कि बहुत सारी लंबी वीडियो होती है तो उसमें क्या ढूंढ रहे हैं वो मिल पाएगा या नहीं। अभी ये लिमिटेड लोगों के लिए है, यूएस में टेस्टिंग चल रही है, सिर्फ यूट्यूब प्रीमियम मेंबर्स के लिए ये है, कुछ लोगों के लिए। दोस्तों माइक्रोसॉफ्ट की एआई वीडियो सर्विस जो Vasa-1 करके बताई जा रही है वो बहुत ही डेंजर हो सकती है या बहुत अच्छी हो सकती है, क्योंकि अगर एक फोटो आप देते हैं उस फोटो से वो वीडियो बना सकती है, उसकी वॉइस डाल सकती है, उससे जो आप लिखोगे वो बात कर सकती है और बिल्कुल रियल में वो आपको दिखती हुई नजर आएगी। अब ये कितनी लोगों के लिए अच्छा हो सकता है या डीप फेक जो वीडियो अभी कुछ दिन पहले आई थी हमारे India में कुछ स्टार्स की, तो ऐसा ही करके ये एक तरीके से बुरा रूप ले सकती है, तो ये आने वाले टाइम में पता लगेगा।
अरे नहीं, मेरी कोई डीप फेक वीडियो बना देगा, ये तो बहुत ही डेंजरस है।
दोस्तों अगली Tech Drop आ रही है। अगर गूगल मैप आप यूज करते हैं और बहुत सारी जगह पर आपका सेलुलर डाटा नहीं आता, वाईफाई नहीं डाटा, आप अपना जो है एक लोकेशन नहीं बता पाते हैं, तो अब जो है एक अपडेट आने वाला गूगल मैप में, जो डेड जोन होते थे उनके लिए सैटेलाइट के थ्रू कनेक्ट करके आप जो है अगर वाईफाई है या नहीं है तो आप अपनी लोकेशन भेज सकते हैं। आप जो है दिन में 5 बार ऐसा कर सकते हैं। ऐसी अपडेट जो है यूएस में होने वाली है, India में या दूसरी कंट्री में कब होगी इसका अभी नहीं पता। तो आपको नेटवर्क वाईफाई नहीं है कहीं ऐसे एरिया में जैसे पहाड़ है तो वहां पे ये बहुत बढ़िया तरीके से काम करने वाला है। दोस्तों आज के आईपीएल मैच की बात करें, लखनऊ और सीएसके में मुकाबला होने वाला, सो आप बताओ कौन सी टीम जीतेगी। वैसे जहां तक है सीएसके जीतने वाली, बट एलएसजी को कम मत आंकना, निकलस पूरन जो है बहुत ही खतरनाक बैट्समैन है। कल की मैच की बात करें तो मुंबई ने मैच जीत तो लिया, पर दिल पंजाब के आशुतोष शर्मा ने जीता, क्योंकि 5 विकेट गिर चुके थे 50-60 में और फिर आशुतोष आए। आशुतोष ने 28 बॉलों पर 61 रन बनाकर बहुत जबरदस्त पारी खेली। अगर वो आउट ना होते तो ये मैच मुंबई हार चुकी थी, बट वो आउट हो गए। दोस्तों आज की ओटीटी की बात करें तो नेटफ्लिक्स पे Article 370 मूवी है, बहुत ही कमाल की है, इसको जाके जरूर देखिएगा, बहुत ही जबरदस्त है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। दोस्तों अगर आप जो है कंस्ट्रक्शन में थोड़ा सा इंटरेस्ट रखते हैं तो आपको लिए एक गेम है Construction Simulator 3 Lite. ये जो है कैसे कैसे रोड्स बनती हैं, कहाँ पर क्या होता है, तो उसको जरूर देखिएगा, एक बार इंस्टॉल करिएगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। दोस्तों आज की डील की बात करें, आसूस का TUF Gaming F15 laptop मिल रहा है five two triple nine zero rupees में, जिसकी कॉस्ट ज़्यादा होती है। इसमें आपको R T X twenty fifty, four G B RAM, Four G four G B G P U भी देखने को मिल जाएगा। बहुत ही कमाल का गेमिंग करने का शौक है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, डील बहुत ही कमाल की है। और दोस्तों सैमसंग के नए स्मार्ट TV के बारे में जानना चाहते हैं तो दोनों वीडियो अवेलेबल हो गई हैं, चाहे OLED देखना है या आपको क्रिस्टल यूएसडी उसकी डिटेल वीडियो है तो जाके चेक कर सकते हैं। दोस्तों ये थी आज की वीडियो, आई होप आपको पसंद आई हो। पसंद आई तो लाइक करना, शेयर करना और कमेंट करके बताना वीडियो कैसी लगी। Thank you so much. Vande Mataram.
मिलते हैं कल फिर नई Tech Drop के साथ। Bye bye.